G20 meeting जो जम्मू एंड कश्मीर में होने जा रही है 22 से 24 मई तक, और इसका जो मेन वेन्यू रखा गया है वो है Sher Kashmir international conference centre Srinagar. अब जो ये जी ट्वेंटी की मीटिंग होने जा रही है, इसके related United Nations special rapporteur on minority issues जो हैं, जिनका नाम फर्नांडियो है, पूरा नाम इनका फर्नांडियो वेरिन्स है, इन्होंने अपने दो ट्वीट्स के जरिए और पूरा एक स्टेटमेंट इन्होंने रिलीज किया जिसमें ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि जे एंड के के कश्मीर रीजन में ह्यूमन राइट्स का वायलेशन हुआ है। 2019 से आर्टिकल 370 हटने के बाद ही बहुत ज़्यादा वॉरिफाइंग ह्यूमन राइट्स सिचुएशन है कश्मीर रीजन में। ऐसा, ऐसा पहले वॉल्कर तुर्क ने भी बोला था, जो United Nations high commissioner for human rights हैं, उन्होंने United Nations human rights council को पहले बोला था कि कश्मीर में वॉरिफाइंग ह्यूमन राइट्स की सिचुएशन है, और इन्होंने बहुत सारी बातें इसके बीच में बोली है और बोला है कि इंडिया का जो ये मीटिंग वहां पे कराना है ये छुपाने की कोशिश कर रहा है, पूरी दुनिया को बताने की कोशिश कर रहा है कि कश्मीर में सब नॉर्मल है, कोई राइट्स का वायलेशन नहीं है, ऐसा फर्नांडियो बोलते हैं। तो फर्नांडियो जो है वो यूनाइटेड नेशंस जो है वो क्रिटिसाइज कर रहे हैं G twenty meeting in Kashmir, और इसके रिस्पॉन्स में इंडिया भी ट्वीट करता है और जवाब देता है कि ये जो आपका स्टेटमेंट है वो बेसलेस है, अनवारंटेड है, और इंडिया का ये पूरा राइट है कि वो अपनी मीटिंग कंट्री के अंदर कहीं भी कराए, क्योंकि वो इस टाइम जी ट्वेंटी का प्रेसिडेंट है। और आप ये चीज़ों को पॉलिटिसाइज करना चाहते हो, पब्लिसाइज करना चाहते हो, और जिसका कोई आप प्रिज्यूम करना चाहते हो और आपके पास बायस्ड कंक्लूजन्स आप देना चाहते हो, ये आपके conduct, code of conduct special rapporteurs को जो है उसका वायलेशन है। आप अपने कोड ऑफ कंडक्ट को वायलेट कर रहे हो। तो इंडिया ने डिफेंड किया मीटिंग इन कश्मीर, ठीक है। तो ये मोटे-मोटे तौर पे इंफॉर्मेशन है। अब यहां पे थोड़ा सा खुल के बात करते हैं। सबसे पहले इन्होंने क्या बोला कि जो जी ट्वेंटी की मीटिंग आप जम्मू एंड कश्मीर में होल्ड कर रहे हो, इससे आप इंडिया को सपोर्ट करते हो जो कि ह्यूमन राइट्स का वायलेशन अभी भी कर रहा है, और इंडिया दिखाना चाहता है कि नॉर्मल है सारी चीजें, वहां पे कोई भी ब्रूटल और repressive denial of democratic and other rights नहीं होता जे एंड के के कश्मीरीज के साथ, मुस्लिम्स के साथ और माइनॉरिटीज के साथ। और फर्नांडियो ने और एक ट्वीट किया और बोला कि जो जी ट्वेंटी है उसको क्या करना चाहिए, वो सपोर्ट करना चाहिए उसको इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स ऑब्लिगेशंस को और United Nations declaration of human rights को उसको सपोर्ट करना चाहिए, और जो सिचुएशन है जम्मू एंड कश्मीर में उसको क्रिटिसाइज करना चाहिए और कंडेम करना चाहिए, ना कि इस सिचुएशन को छुपाना चाहिए, हाइड करना चाहिए और इग्नोर करना चाहिए with the holding of the meeting. ये यूनाइटेड नेशंस के स्पेशल रिपोर्टर ने बोला कि यूनाइटेड नेशंस क्रिटिसाइज कर रहा है G twenty meeting in Kashmir. अब यूनाइटेड नेशंस ने ये बोला, इंडिया के यूनाइटेड नेशंस जेनीवा का जो ऑफिस है वहां से ट्वीट आया और बोला कि हम स्ट्रांगली रिजेक्ट करते हैं इस स्टेटमेंट को जो कि ये स्पेशल रैपोर्टर, रैपोर्टर मतलब एक तरह का रिपोर्टर ही होता है यूनाइटेड नेशंस का स्पेशल रिपोर्टर, ओके। तो हम ये स्टेटमेंट जो स्पेशल रैपोर्टर फर्नांडियो ने इसको, इसको, इसको हम इस स्टेटमेंट को रिजेक्ट करते हैं और ये स्टेटमेंट बेसलेस है, अनवारंटेड है, मतलब कोई ऑफिशियल सपोर्ट इसका नहीं है, ये अनवारंटेड एलिगेशंस है सब हम पे। और इंडिया ने बताया हम इस टाइम जी ट्वेंटी के प्रेसिडेंट है। इंडिया कब बना जी ट्वेंटी का प्रेसिडेंट? फर्स्ट दिसंबर 2022 से लेके थर्टी नवंबर, थर्टी नवंबर 2023 तक, 2023 तक इंडिया <clears throat> प्रेसिडेंट है जी ट्वेंटी का। और बताया जा रहा है कि हम इस टाइम प्रेसिडेंट है जी ट्वेंटी के और ये इंडिया का स्पेशल राइट है कि वो होस्ट करे meeting in any part of the country, okay. उसके बाद India at UN Geneva office ने और एक स्टेटमेंट दिया और बोला we are अगास्ट, मतलब हम सरप्राइज्ड है कि फर्नांडियो ने एक्ट किया है इररेस्पॉन्सिबली और पॉलिटिसाइज करना चाहता है इशू को, अपनी पोजीशन का मिसयूज करना चाहता है जो उसकी स्पेशल रिपोर्टर की पोजीशन है, और पब्लिसाइज करना चाहता है सोशल मीडिया के अपने प्रिजम्पशंस और अपने बायस्ड कंक्लूजन्स। और ये जो अपने ही प्रिजम्पशन है, बायस्ड कंक्लूजन्स है, ये ग्रॉस वायलेशन है code of conduct for special rapporteur. तो इंडिया ने यहां पे बताया आप वायलेशन अपने ही कोड ऑफ कंडक्ट को करते हो जो आपका स्पेशल रिपोर्टर के कोड ऑफ कंडक्ट है उसको। तो इंडिया ने डिफेंड किया मीटिंग इन कश्मीर, बोला कि हम इस टाइम प्रेसिडेंट है, ये हमारा काम है, हम देखेंगे कहां पे मीटिंग होनी चाहिए कहां पे नहीं, ये हमारा काम है आपका नहीं। तो यहां पे स्टेटमेंट जो जारी किया है उसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। इन्होंने बोला कि ह्यूमन राइट्स का वायलेशन हो रहा है सिंस 2019, जब special status, special status article 370 वहां पे रिवोक हुआ, और बताया कि आप जो मीटिंग कर रहे हो जे एंड के में 22 से 24 तक, फर्नांडिस ने बोला कि इसे क्या करना चाहता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया दिखाना चाहता है नॉर्मलाइज है सारी चीजें, यहां पे कोई मिलिट्री ऑक्यूपेशन नहीं है, और ये पोर्ट्रे कर, करता है जी ट्वेंटी मीटिंग वहां पे कि इसको इंटरनेशनल सील ऑफ अप्रूवल मिलेगी, पूरी दुनिया अप्रूव करेगी, हाँ भाई जे एंड के के कश्मीर रीजन में शांति ही शांति है। और इसने बोला फर्नांडी, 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 फर्नांडी ने बोला यह भी कि वॉल्कर तुर्क जो United Nations human rights commission है, human commissioner for human rights है, उन्होंने ह्यूमन राइट्स काउंसिल को कुछ ही हफ्ते बोला था कि कश्मीर रीजन में वॉरिफाइंग ह्यूमन राइट्स सिचुएशन है। और ये जो स्पेशल रिपोर्टर है इसने बोला कश्मीर में मैसिव राइट्स का वायलेशन हुआ है, टॉर्चर हुआ है, एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग्स हुए हैं, पॉलिटिकल पार्टीज का डिनाइल किया गया है और राइट्स जो है कश्मीरी मुस्लिम्स का इनका भी डिनाइल किया गया है, माइनॉरिटीज का भी, और सस्पेंशन ऑफ डेमोक्रेटिक राइट्स हुआ है, लोकल इलेक्शंस का सस्पेंशन हुआ है और डायरेक्ट रूल चल रहा है 6 अगस्त 2019 से फ्रॉम न्यू दिल्ली।
और इसमें इन्होंने बताया कि ये जो कंडीशन है बहुत ख़राब है और यूनाइटेड नेशंस एक्सपर्ट और बाकी चीज़ों ने हमने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को कम्युनिकेट भी किया इस बारे में वगैरह वगैरह यहाँ पे है। और यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि बाहर से हिंदूज़ को लाया जा रहा है कश्मीर में ताकि वहाँ पे डेमोक्रेटिक डेमोग्राफिक चेंजेस लाए जाए। और यहाँ पे और भी बातें कर रही है कि वहाँ पे दिखाना चाहता है नॉर्मलसी है कश्मीर में, वहाँ पे इलीगल और आर्बिट्रेरी अरेस्ट्स हुए हैं, political prosecutions, restrictions, suspension of free media भी हुआ है, ह्यूमन राइट्स, ठीक है ना, वगैरह वगैरह बहुत सारी बातें हैं। तो आप देख लो यहां पे शॉर्ट में कहने का मतलब इतना है कि जे एंड के के कश्मीर रीजन में जो जी ट्वेंटी मीटिंग हो रही है वो दिखाना, दिखा, दिखावा है और पूरी दुनिया को दिखाना चाहते हैं कि सब नॉर्मल है कश्मीर में, ऐसा फर्नांडियो ने बोला। लेकिन इंडिया एट जिनीवा ने स्ट्रॉन्ग रिप्लाई दिया और इनको बोला ये हवा की बातें आप कर रहे हो, ऐसा कुछ में कुछ सच्चाई नहीं है, बेसलेस है, अनवारंटेड है, कोई ऑफिशियल सोर्स से नहीं आपने इंफॉर्मेशन लाई, तो आपकी ये हवा की बातें जो है हम रिजेक्ट करते हैं। हम प्रेसिडेंट है जी ट्वेंटी के, हम डिसाइड करेंगे कहां पे क्या मीटिंग होनी है, ऐसा इंडिया ने बताया। तो चलिए इसी तरह अगर आपको करंट अफेयर कवर करना है तो चैनल के साथ जुड़ जाओ और इस वीडियो को शेयर करो। हम इसी तरह करंट अफेयर खूबसूरत अंदाज में आपका कवर कराएंगे। Okay bye.